साथियो आप सबका फिर स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल स्टैडियन लिस में देखे इस वीडियो में मैं जो बात करूँगा वो बात करूँगा जो देश के अंदर नई सिक्षा निती 2020 लागो हुई है उसके बारे में बात करेंगे देखे क्या होता था कि बहुत टाइ थे वो इसकी डिमांड कर रहे थे कि आप इसमें चेंज कीजिए आयोक से और गवर्मेंट से तो इस पर बहुत टाइम से चेंजिस नहीं होते आखरी वार जो चेंजिस हुए थे एजू के अंदर वो बात करेंगे क्या चेंजिस किया है इसके अंदर और आपको मैं एक एजुकेशन पॉलिशी को चेंज करने के लिए जो काम है क्या से क्या बदलाब करने है क्या करना है तो उसकी सुरुवात हुई थी जो है 26 जनबरी 2019 को इसकी सुरुवात कर दी थी मोधी गॉर्मेंट लेकिन इसका जो अंतिम चान था वो कप खता हुआ था कि 31 26 अक्टोबर 2019 को इसका जो है लास्ट अपडेट लिया गया था वैरियस उनिवर्टी उनिवर्सेटी और अलग अलग स्थी जो ठीक है तो इसमें हम बात करेंगे क्या-क्या उसके जो है नाम रखे गए हैं सोरी क्या-क्या इसमें चेंजिस हुए है और एक मैंने एक दिक्ए बहुत स्थेल में डिसकस करने के लिए ठीक है और हाँ फ्रेंड्स एक आपके है कि अगर मेरे चैनल पर नहीं तो प्रीज मेरे चैनल को लाइक के जिय शिक्षा का अधिकार मिल जी है. मीन्स जो जितने भी होाइव देश के अंदर बच्चे हैं, उनको तीन साल से लेका ऑठारा साल तक की उमर तक के लिए उनको पढ़ाई है वह गॉश्मेंट करेगी। सारा जो अधिकार है वो गॉर्मेंट जो उनको मिलने चाहिए है बच्चे को और सारा खर्च गॉर्मेंट उठाएगी यह इसका भी बेसिक सेंस की ठीक है अगला पॉइंट से बात करते हैं क्या क्या है देखे इससे पहले क्या तदा कई सारे जो स्कूल थे जो उनके पर कोई एक बॉडी होती थी जैसे कि D.I.U.S होते हैं इस तरकी बॉडी होती थी लेकिन स्टेट लेबल पे एक बॉडी और बनाए गई है जिसका काम होगा कि पिर्टिक राजे के लिए राजे विद्धाले नियामक प्राधिकरण नामक एक स्वतंत्र देखे स्वतंत्र का मतलब क इंडिपेंडेंट बॉडी होगी एक राजे विद्धाल पी नियामक संसा बनाए जाएगी देखें इंडिपेंडेंट बॉडी का मतलब स्वतंत्र का मतलब इंडिपेंडेंट बॉडी किसी के अंतर काम नहीं करेगी वो एक इंडिपेंडेंट डिसिन लेगी अपने तो उ अच्छी बात है बड़िया बात है तो चेंजे से अच्छी तरह से एजुकेशन को समझेंगे वो लोग ठीक है नेक्स्ट डोस में चेंजे से वो यह क्या कहे है जो प्री प्राइमरी एजुकेशन होती है उसके लिए का गया दिखेता ही है के अर्ली चाइड़्वूल्ड केर एंड एजुकेशन है नहीं के एसी सी ए के अंत्रगत प्री प्राइमरी शिक्षा आगरणबाड़ी और स्कूलों के माध्यम से होगी जो तीन से छे साल के बच्चे है उनके लिए जो एजुकेशन है वो कहा होगी? यह तो स्कूल में होगी प्राइमरी प्रिय प्रियम से होते हैं और आगनबाड़ी के माध्यम से भी हो सकती है ठीक है जो next में changes किया है वह TAT लागू करते है TAT जो कहता है एक तो होता है state TAT होता है as TAT और एक होता है cTAT तो देखे जो TAT है चाहे cTAT हो या state कोई भी test हो टैट हो, उसके लिए जो teacher education eligibility है, वो क्या कर देगा, यह उसको up to secondary level इसको upgrade कर देगा, पहले क्या होता था, कि टैट सिर्फ primary level तक के लिए valid होता था, और secondary level और 8 तक के लिए junior level के लिए valid होता था, लेकिन अब inter college तक के लिए, यानि कि higher secondary level तक के लिए, higher नहीं secondary level तक के लिए यह TED को valid कर दिया, यानि कि 10 तक, ओके, so next हम बात करते है कि नई सिक्षान दिती में क्या है, सिर्फ B8 जो होगा, पहले क्या होता था, अब तक 2 साल का B8 होता था, after graduation और after post graduation, लेकिन अब क्या है, अगर आप graduation के बात करना चाहते हैं, तो वो 4, sorry, अब graduation के बात 2 बरस का होगा, औ intermediate के बाद वो 4 बरस का होगा, और अगर आप post graduation के बात को करेंगे, तो एक बरस का B8 कोर्स रखा गया, ठीक है, बड़िया बात है, और और कुछ changes के गये हैं, तो आपको बताता हूँ, जो नई निक्तिया होगी, अब education department का जो भी नई निक्तिया होगी, उनमें जो है, या त interview होना चाहिए, interview से क्या होता है, कि हम एक अच्छा और well educated, और अच्छे से explain करना वाई teacher को हम department में और school में लगा सकते हैं, आप सभी ने अभी देखा होगा, कि 2019 की बात है, उसमें एक बहुत वीडियो बारे लोड़ थे, जिसके अंदर एक teacher से, school की teacher से, Sunday लिखने को का गया तो इसी के लिए, उसी खामी को cover करने के लिए, demo test और skill test रखा गया है, ठीक है, next हम बात करता है कि credit based system को लाया गया, credit based system में क्या रखा गया है, credit based system में यह होगा, कि अगर आपने किसी भी essay college में ले लिया, जहां पर आपको, आपकी according पढ़ाई नहीं हो रही, आप उसे satisfy नह लेकिन आप उसे satisfy नहीं है, ठीक है, तो अब satisfy नहीं है, तो उसके लिए आप सोचते हैं कि college change करूँ, college आप change करते थे, अब तक करते था, आपको फिर से आपको, महला आप second year में है, यह third year में है, तो आपको फिर से एडिशन लेना पड़ाई का first year में है, लेकिन अब creative based system जो होंगे, उसमें इसकी जवद नहीं होगी, आप अगर second year में है, और आप college change करना चाहते हैं, तो आपको third year में है, एडिशन मिल जाएगा, on the basis of your credit system, ठीक है, तो बहुत अच्छा यह policy लाई की इंट्रूस की होगी है, इसके अंदर, next हम देखते हैं कि, जो teachers होते हैं, उनको हटाए जाएगा, और उनको सिर्फ teaching में ही रखा जाएगा, ठीक है, और हम बात करते हैं कि, जो इनकी teacher की duty है, वो चुनाब में लगेगी, चुनाब में ही duty लगेगी, और friends, कुछ और changes होईए, जैसे कि हम बात करते हैं, जो grammar में इलाकों में start quarter बनाए जाएंगे, जै next update में यह गया है कि, midday meal के सासा, जो कि midday meal होता था अब तक, और midday meal में क्या होता था, कि lunch मिलता था, लेकि lunch के सासा, breakfast को भी अंडॉल किया गया, अब breakfast भी मिलेगा बच्चों को, ठीक है, और next point हो, three language based school ही सिख्षा होगी, जैसे कि, अब जो तीन जो language हैं, वो भी अब इस जो है, education अंदर रखे गई हैं, उन में से भी आप, जो है, select कर सेते हैं, आपको क्या पढ़ना, क्या नहीं पढ़ना, next में बात करते हैं, एक foreign language की, देखे, foreign language की हम बात करें, तो इसमें foreign language का भी, जो है, enroll किया गया है, जैसे क्या होता है, कि, आप जो बच्चे होता है, छो foreign language को भी, enroll किया गया है, इस course के, जो, education policy, यह नहीं 2000 भी इसकंदर, तो छोटे बच्चों के लिए, यानि कि, primary school में भी, foreign language पढ़ाई जाएंगी, ठीक है, next, जो है, अगर हम बात करें कि, science, यानि कि, बिज्ञान, और गणित को भी बढ़ाबा दिये जाएगा, senior, हर senior secondary school में science और math विसे अनिवारे होंगे, ठीक है, अब तक क्या होता था, पहले हम कुछ और ले लेते हैं, जिसे लेकिन, जिसे कुछ भी है, अब science और math आपको लेना होगा, यह निवारे कंपसरी कर दिया है, ठीक है, इस्थान यह भासा भी, शिक्षा का माध्यम होगी, जो regional language होती ह है, जैसे कि कहीं, जैसे अगर हम बात करें, उतरी हिंसे, उतरी होता है, राहसे इतरत है, राज्ता रेते चुलती है, जैसे अब उनको regional language नोके पडाये जाएगा, ठीक है, पहले ऐसा नहीं था, और हम बात करें कि स्कोलों में राजन सर्कार का अस्षशर नहीं होगा, इस किसी भी स्कूल में किसी भी राजनिति के नेता का और सरकार यानि गॉपर्मेंट का कोई भी स्टेम नहीं होगा ठीक है वह एक इंडिपेंडेंट बॉडडी की तरह काम करेंगे ठीक है यह सारे चेंजेस किये गए हैं इसके अंदर जो एक अच्छा चेंजेस हैं वो यह है कि हमने जो गौर्मेंट ने क्रेड़ी बेस सिस्टम को एन्रोल किया है और सासाथ इंटर्वी और डेमो को रखा गया है जब जुसके टीचर की नहीं रिप्रुप्रिमेंट होगी यह अच शिक्षा भिवाग शिक्षा मंत्राली मंत्राली रखा गया इसका नम शिक्षा मंत्राली यानिके डायट उसको बोलेंगे एजुकेशन मिनिस्ट्री इसका नाम है HRD का HRD Human Resources and Development को नाम चेंज करके एजुकेशन मिनिस्ट्री रख दे गया है ठीक है फिनल्स तो यह थे सारे जो अभी तक जो है हुए है सारे नहीं जो थोड़ से इंपोर्टन लगे मैं आपको इंडॉल कर दिये ठीक है यह सारे चेंजस थे जो नाइस शिक्षा निती 2020 आई है आज 29 जुलाई को ठीक है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो प्लीस मेरे वीडियो को लाइक कि केज़ेगा सब्सक्राइब केज़ेगा और जादे जादे वीडियो को शेर केज़ेगा धन्यवाद